Hello student, welcome to the channel of Adhyayan institute of learning. हम लोग MISCELLANEOUS QUESTION कर रहे हैं अभी। इसके पहले हम लोग Crash Course कंप्लीट करके दो MISCELLANEOUS QUESTION का पार्ट हम लोग कर चुके हैं। आज इसका थर्ड पार्ट करेंगे। इसमें मैं हर चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है उसको मैं कराता हूँ। कुछ पार्टिकुलर टॉपिक का नहीं होता है, चारों तरफ से सबका मिक्स होता है। तो जो क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि ये सब क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको मैं अलग अलग पार्ट वाइज करा रहा हूँ। दो पार्ट में हम लोग फोर्टीन नंबर क्वेश्चन तक कर चुके हैं, अभी हम लोग थर्ड पार्ट करेंगे। इसमें मैं अच्छा अच्छा क्वेश्चन कराऊंगा, आप लोग अच्छी तरह से क्वेश्चन समझिए। कोई भी डाउट है तो आप ज़रूर पूछिए और क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझ कर कॉन्सेप्ट समझिए और इसी पैटर्न पे आप लोग तैयारी करके फिर NDA एग्जामिनेशन देने जाइए। I am damn sure आपका पेपर अच्छा जाएगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप नए हैं तो, और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिए। ठीक है, वीडियो वहाँ तक पहुँचाइए जो स्टूडेंट एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। ठीक है, ये फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है हम लोग का। इस क्वेश्चन में देखो आप लोग, इसमें क्या है हम लोग को दिया हुआ है y इक्वल टू, एक सेकेंड, हम्म, इसमें क्या है हम लोग का दिया हुआ है dy by dx निकालना, I think y equal to something दिया गया, find dy by dx। ठीक है, अब देखो y equal to cos inverse और अंदर कुछ समथिंग दिया हुआ है। ठीक है ना, तो इसके सॉल्यूशन की अगर बात हम लोग करें, ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन अगर लिख रहे हैं y equal to cos inverse three cos x। अच्छा, इसको मैं अलग अलग अगर लिख रहा हूँ तो देखो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं जरूर, minus two by root thirteen sine x. ठीक है, तो मैं केवल यहाँ की नहीं पूरे MATHEMATICS की बात कर रहा हूँ। जब भी ऐसा कुछ टर्म दिखता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसको या तो कॉस ए प्लस बी के फॉर्म में या ए माइनस बी के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, या साइन ए प्लस बी या साइन ए माइनस बी के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, कैसे कन्वर्ट करते हैं वो डिपेंड करता है इसका वैल्यू लेट करके। ठीक है ना, तो यहाँ पर देखो बाहर क्या है, बाहर कॉस है, ठीक है, कॉस इनवर्स है, तो पक्का अंदर का पार्ट को हम लोग को कॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, यानी कि इसी के बारे में सोचना पड़ेगा। ठीक है, बीच में अगर माइनस है तो माइनस होगा या प्लस है तो प्लस होगा, वो बाद में। तो चलो अभी हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इसको कॉस में कन्वर्ट करने के लिए कॉस ए प्लस बी या कॉस ए माइनस बी, पक्का हम लोग का फॉर्मूला क्या होना चाहिए, cos A into cos B plus या माइनस जो भी, यहाँ अगर माइनस है तो माइनस, ठीक है ना, माइनस है तो माइनस ही रहेगा।
Minus sine A into sine B होना चाहिए। तो देखो कॉस बी तो मान लो यहाँ पर है और साइन बी भी यहाँ दिख रहा है, तो हम लोग को क्या चाहिए, इसको कॉस ए में कन्वर्ट करना है। यानी कि अगर हम लोग क्या करें, लेट कर लें थ्री बाई रूट थर्टीन को क्या लेट कर लें, कॉस ए, कोई दिक्कत नहीं है, कर सकते हैं, ठीक है ना। और इसको क्या कर लें, sine A, two by root thirteen को मैं लेट किया क्या, साइन ए। तो अब देखो अब यही क्वेश्चन कैसा दिखने लगेगा, y equal to cos inverse cos A into cos x minus sine A into sine x, ठीक है, ये दिखने लगेगा। अच्छा तो ये कॉस इनवर्स, अच्छा अब ये अंदर वाला फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कॉस, यहाँ माइनस है तो कॉस ए प्लस एक्स के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा फॉर्मूला में, ये y इक्वल टू। अच्छा अब क्या करेंगे, अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ये कॉस इनवर्स कॉस खत्म, तो क्या बच जाएगा, ए प्लस एक्स। अब देखो पूरे क्वेश्चन में तो ए कुछ था ही नहीं, तो ए क्या करते हैं, यहाँ से फाइंड कर लेते हैं। चाहे तो यहाँ से ए का value cos inverse three by root thirteen कर लो या फिर यहाँ से कर लो, जो पसंद हो, ठीक है ना। तो मान लो मैं यहाँ से कर ले रहा हूँ a equal to sine inverse two by root thirteen, ठीक है ना, ऐसे कर सकते हैं। तो y इक्वल टू ए के जगह पे हम लोग क्या लिख लेंगे, sine inverse two by root thirteen, ठीक है, प्लस एक्स, ये आ गया। अच्छा अब इसको dy by D x निकाल लो यहाँ से आसानी से, तो dy by D x करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये तो कांस्टेंट टर्म हो गया, तो कांस्टेंट टर्म का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, और ये x का क्या हो जाएगा, वन। तो फाइनली हम लोग का dy by D x कितना आ गया, वन, तो वन इज आंसर, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन था, आप लोग अच्छी तरह से समझिए, कुछ मुश्किल नहीं है। ये जो कन्वर्ट किया गया ये पूरे MATHEMATICS में कभी भी ऐसा होता है तो हम लोग ऐसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है ना। पूरा ट्रिग्नोमेट्री में भी हम लोग यूज करते हैं, कैलकुलस में भी यूज करते हैं, ठीक है ना। तो अच्छी तरह से इसको समझना है, क्लियर है, आई होप समझ में आया होगा आप लोग को। चलो नेक्स्ट पार्ट में बात करते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखो क्या है, if A and B are two independent events such that P A not intersection B equal to two by fifteen and P A intersection B not equal to one by six, तो पी बी का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है ना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इसको समझना है अच्छी तरह से। दो क्या करते हैं, एक इस बार सेट ले लेते हैं, मान लो कि ये ए सेट है, ठीक है, ये एक बी सेट है, क्लियर है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, इसको एक यूनिवर्सल सेट में बॉक्स में कन्वर्ट कर दिए, डाल दिए। अब देखो, अब यहीं से हम लोग समझ जाएंगे इसको। मान लो इसका, इसका मतलब क्या हुआ कि P A not intersection B का मतलब क्या हुआ, पहले पी ए नॉट, तो पी ए नॉट का अगर बात करेंगे तो मतलब ए छोड़कर, यानी कि ये छोड़कर बाकी सब पोर्शन आ जाएगा। ए नॉट का तो मतलब वही होता है ना, ए छोड़कर बाकी, ये जो येलो वाला छोड़कर, मतलब ए को छोड़कर बाकी सब, और इंटरसेक्शन क्या करना है बी, तो ए को छोड़कर बाकी सब ये पूरा रेक्टेंगल बॉक्स है वो आ गया, और बी, बी मतलब पूरा ये वाला बी, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालेंगे तो देखो कौन सा इंटरसेक्शन आएगा, ध्यान से समझना आप लोग। ये जो मैं येलो कर रहा हूँ ये वाला पोर्शन आ जाएगा, आ जाएगा ना, ये वाला पोर्शन, इधर का नहीं, बस इतना, ये सब, ठीक है ना, ये सब, ये सब, ये सब ऐसे, ठीक है, ये आ जाएगा। तो इसका वैल्यू कितना मान लो कितना दिया हुआ है, टू बाई फिफ्टीन, तो टू बाई फिफ्टीन लिख दिया, ठीक है। अब चलो ए इंटरसेक्शन बी नॉट, मतलब क्या बात करते हैं हम लोग, P A intersection B not का बात करते हैं। तो P A intersection B not, तो बी नॉट का बात करेंगे तो ये बी को छोड़कर बाकी पूरा ए वाला आ गया, मतलब बी को छोड़कर बाकी सब पोर्शन आ गया, और उसमें इंटरसेक्शन करना है क्या, ए से, तो देखो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हम लोग का ये वाला पोर्शन पूरा आ जाएगा, ठीक है ना, ध्यान से समझना, ये पूरा बी को छोड़कर यानी कि ये पूरा पोर्शन हम लोग का आ जाएगा, ठीक है ना, ये आ जाएगा। अच्छा अब समझना है तो इसका वैल्यू कितना दिया हुआ है, वन बाई सिक्स, ठीक है ना, इसका वैल्यू वन बाई सिक्स दिया है। अच्छा तो इतना होने के बाद हम लोग क्या करते हैं, इसको x मान लेते हैं, ठीक है ना, इसको x मान लिए। तो इस केस में अच्छा एक चीज़ और यहाँ पर दिया है क्या, P A and B are independent events, P A and B are independent events. अगर पी ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट होता है तो पी ए इंटरसेक्शन बी क्या होता है, P A into P B, ठीक है, ये होता है। अब चलो अब यहाँ से हम लोग बात करते हैं एक बार पी ए का, तो पी ए कितना हो जाएगा हम लोग का पूरा, ध्यान से देखो आप लोग, तो one by six plus x हो जाएगा। ठीक उसी तरह पी बी का अगर बात करें तो कितना हो जाएगा, टू बाई फिफ्टीन प्लस एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसी वैल्यू को यहाँ पर पुट कर देना है, तो P A intersection B, P A intersection B obvious सी बात है ये वाला पोर्शन है जो एक्स है, इसको मैं एक्स लिख दिया, ठीक है, और पी ए का वैल्यू यहाँ से उठाकर रख दिया one by six plus x. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, अच्छी तरह समझना है। ये टू बाई कितना हो जाएगा, two by fifteen plus x, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये तो एक्स हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, देखना ध्यान से, आप लोग कैलकुलेशन कर लेना खुद से भी, x square by nine by thirty x, ठीक है, plus one by forty five, clear है। अच्छा अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो क्या आ जाएगा, x square minus twenty one upon thirty x, ठीक है ना, plus one by forty five equal to zero, ठीक है, कैलकुलेशन है सिंपल। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके अगर करेंगे हम लोग तो ninety x square minus sixty three x plus two equal to zero, ठीक है। अच्छा इतना आ गया। अब इसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से अगर सॉल्व करना चाहा जाए क्वाड्रेटिक इक्वेशन को, तो ninety x square minus sixty x minus three x plus two equal to zero हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम लोग अगर एलसीएम लेंगे, ये कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, थर्टी एक्स को मैं कॉमन ले लिया, ठीक है ना, थर्टी एक्स को कॉमन लिया तो क्या बचेगा, थ्री एक्स माइनस टू, ठीक है। अच्छा, और माइनस वन बचेगा, three x minus two equal to zero. तो यहाँ से हो जाएगा क्या हम लोग का thirty x minus one equal to zero, और क्या बचेगा three x minus two equal to zero. तो एक्स का वैल्यू क्या क्या आ जाएगा, एक्स का वैल्यू आ गया वन बाई थर्टी और क्या आ गया x equal to two by three, ठीक है। अच्छा, तो हम लोग निकालना क्या है, पीबी निकालना है। पीबी मतलब ये, तो पीबी निकाल लो अब टू बाई फिफ्टीन और एक्स का वैल्यू अगर हम लोग वन बाई थर्टी रख ले रहे हैं तो कितना हो जाएगा ये, एलसीएम तो इसका थर्टी हो जाएगा, तो ये फोर प्लस ये टू टू जब फोर, ठीक है, फोर प्लस वन फाइव, यानी कि फाइव बाई थर्टी, तो कितना आ जाएगा वन बाई सिक्स। तो वन बाई सिक्स हम लोग का ऑप्शन में दिख रहा है, तो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कैसे आंसर आया, जब x का वैल्यू मैं क्या पुट किया, x इक्वल टू पुट किया कितना वन बाई थर्टी, ठीक है ना। अगर x इक्वल टू हम लोग पुट करेंगे कितना, अगर x equal to two by three put करेंगे तो उस केस में पी बी क्या हो जाएगा two by fifteen plus two by three, तो इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग आ जाएगा कितना फोर बाई फाइव, ठीक है। तो दोनों आंसर सही है, तो इस क्वेश्चन में दोनों वन बाई सिक्स और फोर बाई फाइव भी, तो यहाँ पर तो सिर्फ वन बाई सिक्स आंसर दिया है तो वन बाई सिक्स ही टिक लगाएंगे। अगर वन बाई सिक्स ना देकर फोर बाई फाइव दिया होता तो फोर बाई फाइव टिक लगाते, मतलब इसमें दोनों का दोनों आंसर सही हो सकता है हम लोग का पीबी का। तो पीबी का दो वैल्यू आ गया। अगर पी ए पूछा होता तो इसमें पुट करते, पीबी पूछा है तो इसमें पुट किए हैं, ठीक है। तो आई होप समझ में आया होगा आप लोग को। इसमें ज़्यादा कुछ टेंशन नहीं लेना है। एक कंडीशन ये, जब इंडिपेंडेंट इवेंट होता है तो क्या लिखते हैं, P A intersection B equal to P A into P B. अच्छा, और दूसरा चीज़ क्या आप समझने वाला चीज़ था कि P A not intersection B का मतलब क्या हुआ, ए छोड़कर, ए छोड़कर जो बाकी पोर्शन बचा, तो ये पूरा ये छोड़ दो और बाकी जो बच गया, बाकी मतलब पूरा रेक्टेंगल, ठीक है ना, ले लो। अच्छा, उसमें बी इंटरसेक्शन, तो बी वाला पोर्शन कौन सा है, ये पूरा, तो इसमें से यही ना बच जाएगा इंटरसेक्शन, मतलब टू बाई फिफ्टीन ही हो गया, ठीक है। बीच वाले को एक्स लेट कर लिया गया। तो आई होप समझ में आया होगा आप लोग को, अगर नहीं समझ में आया तो जरूर पूछ लेना, अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, इसमें इसमें क्या बोल रहा है कि वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है ना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये भी है। पी ए, पी ए का वैल्यू इतना दिया हुआ है, पी बी वैल्यू इतना दिया हुआ है, P A intersection B P दे दिया है, then which one of the following is correct, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को दे क्या दिया है, P A equal to zero point eight, ठीक है ना। अच्छा, और पी बी क्या दे दिया है, जीरो पॉइंट नाइन, क्लियर है। अच्छा, तो अब एक बात हम लोग जानते हैं कि पी ए इंटू बी का मतलब क्या हुआ, पी ए इंटरसेक्शन बी, जिसका वैल्यू दिया हुआ है क्या, पी दे दिया हुआ है, क्लियर है। अच्छा, अब देखो, अब अगर हम लोग बात करें पी ए यूनियन बी का फॉर्मूला अगर हम लोग लिख रहे हैं तो क्या होगा, P A plus P B, ठीक है, ये फॉर्मूला हम लोग को पता है, minus P A intersection B. हम लोग को रिलेशन निकालना है पी का, पी का वैल्यू पता करना है, ठीक है ना, तो यानी कि पी ए इंटरसेक्शन बी इसका वैल्यू पता करना है। तो अब देखो एक चीज़ हम लोग को और पता है कि पी ए यूनियन बी हमेशा और हमेशा क्या होगा, less than equal to one होगा, ठीक है ना, ये less than equal to one होगा। तो यानी कि ये जो जितना वैल्यू है इधर पी ए यूनियन बी का, P A plus P B minus P A intersection B less than equal to one हो जाएगा। पी ए का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, zero point eight, P B का वैल्यू कितना दिया हुआ है, जीरो पॉइंट नाइन, माइनस इसका value P A intersection B क्या दिया हुआ है, पी दिया हुआ है, इसी का वैल्यू निकालना है, less than equal to one, ठीक है। ये पी को इधर ले जाएंगे तो P greater than equal to हो जाएगा कितना, वन पॉइंट सेवन, ये दोनों को ऐड करेंगे तो वन पॉइंट सेवन और ये माइनस वन, ठीक है ना। तो यहाँ से आ जाएगा P greater than equal to zero point seven, ठीक है। अच्छा, तो अब ऑप्शन में एक बार चेक करते हैं, P का value greater than equal to seven, zero point seven चाहिए, तो ग्रेटर देन इक्वल टू यहाँ है और इसमें है तो जीरो पॉइंट सेवन, यानी कि बी ऑप्शन क्लियर दिख रहा है, ठीक है ना, बी ऑप्शन यहीं से हम लोग टिक लगा सकते हैं। लेकिन एक बार मैं ये भी प्रूफ करके दिखा दे रहा हूँ कि P का वैल्यू जीरो पॉइंट एट से छोटा क्यों है, ठीक है। अच्छा देखो कैसे, यहाँ से हम लोग तो टिक लगा दिए answer, P greater than equal to zero point seven आ गया, हम लोग को आगे करने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ समझाने के लिए मैं कर रहा हूँ। अच्छा एक चीज़ हम लोग को पता है कि पी ए क्या है, लेस देन है पी बी, वो कैसे वैल्यू दिया हुआ है इसलिए, ठीक है ना। अच्छा एक चीज़ ये समझने वाला चीज़ बहुत अच्छी बात है कि पी ए इंटरसेक्शन बी निकालेंगे तो हमेशा और हमेशा क्या होगा, minimum, minimum of, minimum of P A and P B होगा, ठीक है ना। वो क्यों, देखो पी ए इंटरसेक्शन बी, जैसे कि हम ए एक सेट है वन टू मान लो, बी एक सेट है वन टू थ्री फोर कुछ भी, तो अगर पी ए इंटरसेक्शन बी निकालेंगे वो हर हाल में क्या होगा, इन दोनों में से जो छोटा होगा वही होगा, वो उतना होगा या उससे छोटा होगा। तो क्या है इसमें दोनों में से छोटा क्या है, वन और टू है, यही ना पी ए इंटरसेक्शन बी होगा। तो वही बोला जा रहा है कि पी ए इंटरसेक्शन अगर बी निकाल रहे हैं तो इन दोनों में से जो छोटा होगा पी ए इंटरसेक्शन बी उससे छोटा होगा या उसके इक्वल होगा। क्लियर है, ये कंफर्म है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पी ए इंटरसेक्शन बी इन दोनों में से छोटा कौन सा है, पी ए है, पी ए से छोटा होगा। तो P A intersection B less than equal to P A कितना है, जीरो पॉइंट एट। और पी ए इंटरसेक्शन बी क्या है, P, P less than equal to zero point eight. तो इसको अगर फर्स्ट मान लो और इसको सेकंड मान लो तो हम लोग बोल सकते हैं फटाक से कि फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड ये जो P है ये जीरो पॉइंट सेवन से क्या है, बड़ा है, यहाँ बड़ा दिया है ना, और छोटा किससे है, 0.8। तो इस तरह से हम लोग का बी एग्जैक्ट आ गया, ठीक है। बाकी इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं था, यहीं से हम लोग आंसर टिक कर सकते थे, ठीक है। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा। तो ये सब कॉन्सेप्ट जो भी है, एक तो ये कॉन्सेप्ट, फिर उसके बाद ये सब फॉर्मूला का ये कॉन्सेप्ट, फिर ये फॉर्मूला तो याद ही होगा, तो ये सब आप लोग को ध्यान में रखना है प्रोबेबिलिटी के लिए। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट एक और अच्छा क्वेश्चन देखो, find the maximum number of intersection points obtained by three circle and four straight line given that no figure is overlap. मतलब फिगर ओवरलैप नहीं कर रहा है और उस कंडीशन में पहला चीज़ क्या बोला गया कि फिगर ओवरलैप नहीं कर रहा है, ठीक है। उस कंडीशन में तीन सर्कल और चार स्ट्रेट लाइन से कितना नंबर ऑफ इंटरसेक्शन पॉइंट बन सकता है। तो देखो इसमें केस अलग अलग हो सकता है। पहला चीज़ कि हम लोग बात करें अगर ड्यू टू स्ट्रेट लाइन, ठीक है ना, तो स्ट्रेट लाइन अगर हम लोग लेंगे, अगर मान लो दो स्ट्रेट लाइन ले रहे हैं तो ये दो स्ट्रेट लाइन से कितना इंटरसेक्शन पॉइंट बन सकता है, एक इंटरसेक्शन पॉइंट बन सकता है, ठीक है ना। तो कितना टोटल लाइन है, चार, तो फोर में से हम लोग दो अगर लाइन ले रहे हैं तो कितना नंबर ऑफ इंटरसेक्शन पॉइंट बन रहा है, वन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। ये तो सॉल्व करने आता ही है आप लोग को, ठीक है ना, ये सिक्स हो गया, ठीक है। दूसरा चीज, अब हम लोग दो सर्कल अगर लेते हैं तो क्या होगा, ड्यू टू सर्कल, ठीक है, सर्कल लेंगे तो सर्कल कितना कितना है, तीन सर्कल है। देखो एक सर्कल अगर तीन में से दो सर्कल ले रहा है तो दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट कितना आएगा, दो आएगा, एक यहाँ और एक यहाँ, मतलब दो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा। तो तीन में से दो सर्कल अगर हम लोग ले रहे हैं तो टोटल इंटरसेक्शन पॉइंट कितना हो रहा है, टू हो रहा है। तो इसको भी सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब चलो अब सी नंबर में, अब सी नंबर में देखो क्या बात करते हैं, due to circle and straight line, ठीक है ना। अच्छा तो सर्कल और स्ट्रेट लाइन, मान लो कि एक सर्कल है और एक स्ट्रेट लाइन हो गया, तो इससे कितना इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा, एक और दो, क्लियर है। तो टोटल तीन में से एक सर्कल ले लिए और चार स्ट्रेट लाइन में से एक स्ट्रेट लाइन ले लिए, तो कितना इंटरसेक्शन पॉइंट मिला, दो मिला। तो इस केस को सॉल्व करेंगे तो three into four into two, तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो यही हम लोग का आंसर हो जाएगा। तो ये सबको टोटल हम लोग कितना total maximum number of intersection point निकालना है, तो टोटल हम लोग कर लेंगे। सो टोटल कितना हो जाएगा, six plus six plus twenty four, तो ये हो जाएगा कितना, थर्टी सिक्स। तो total number of intersection point कितना आएगा, थर्टी सिक्स। अच्छा यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, ऑप्शन मैं दे दे रहा हूँ एक बार। ऑप्शन मान लो कि सिक्सटीन दिया हुआ है, बी में दिया हुआ कितना, बी में मान लो ट्वेंटी फोर दिया हुआ है, सी में थर्टी सिक्स दे दिया और डी में नन दे दिया। तो हम लोग का आंसर कितना आएगा, थर्टी सिक्स। क्लियर है? आई होप आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है ना। अलग अलग केस लेकर हम लोग कर लेंगे। दो अगर स्ट्रेट लाइन लेंगे तो एक इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा, दो सर्कल लेंगे तो दो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा, एक सर्कल और एक स्ट्रेट लाइन लेंगे तो दो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा। तो तीन में से एक सर्कल ले लिए, चार में से एक स्ट्रेट लाइन ले लिए तो दो इंटरसेक्शन पॉइंट आ गया। बस यही है कॉन्सेप्ट। क्लियर है? चलो नेक्स्ट में बात करते हैं। किसी को कुछ भी डाउट है तो जरूर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं उसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा फिर से, ठीक है। अभी देखो क्या क्वेश्चन बोल रहा है, find the coefficient of x to the power ten in the expansion of this one, ठीक है ना। अच्छा अच्छा क्वेश्चन है ये भी, ये बाइनोमियल थ्योरम का क्वेश्चन हो गया हम लोग का। तो इसमें देखो ऑप्शन दिए हुए हैं। सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन क्या दिया, one plus x plus x square plus x cube plus x to the power four, और इसका पावर में क्या दिया हुआ है, माइनस टू। अच्छा अब देखो ध्यान से देखो तो ये जीपी फॉर्म कर रहा है, जीपी जिसका फर्स्ट टर्म क्या है वन, आर क्या है एक्स, ठीक है। तो इसका अगर एस एन का बात किया जाए तो A R to the power N minus one by R minus one होता है, ठीक है ना। तो इसको भी हम लोग अगर उस फॉर्मेट में लिखें तो क्या लिखेंगे, वन, फर्स्ट टर्म क्या हो गया, ए की जगह पे वन, आर की जगह पे क्या है एक्स टू दी पावर, यहाँ फाइव हो जाएगा ना, one two three four five, five term है तो five minus one by x minus one, clear है, ये लिख दिए। अच्छा इन सब का पावर में क्या है, माइनस टू है, ठीक है। अब देखो अब इसको अगर अलग अलग लिखें तो हम लोग लिख सकते हैं ऐसे x to the power five minus one, ठीक है, डिवाइडेड बाई एक्स। इसको पहले थोड़ा सा ऐसे लिख लेते हैं एक बार, इसको उल्टा कर लेते हैं। उल्टा इसलिए कर रहे हैं, अभी थोड़ी देर में समझ में आएगा कि हम उल्टा क्यों कर रहे हैं। One minus x to the power five और वन माइनस एक्स, ऊपर वन माइनस किए तो माइनस आ गया बाहर, नीचे भी वैसे ही किए तो माइनस माइनस कैंसिल हो गया। अब ये ऐसा कुछ दिखने लगेगा, ठीक है। अच्छा अब क्या करते हैं, one minus x to the power five का माइनस पावर टू अलग अलग कर दिए, one minus x to the power minus two, clear है। अच्छा अब देखो क्या करेंगे, इसको ऊपर लेकर चले गए तो ये हो जाएगा one plus x to the power two और one minus x to the power five to the power minus two, ये आ गया, ठीक है। अब यहाँ से देखना ध्यान से, ये one plus x to the power, sorry minus ही नहीं रहेगा ना, यहाँ पे तो माइनस ही रहेगा, one minus x to the power two है और यहाँ one minus x to the power five to the power minus two है, तो इसको तो ए माइनस बी को होल स्क्वायर के फॉर्मूला पे ब्रेक कर देंगे तो क्या बन जाएगा, one plus x square minus two x, A square plus B square minus two x, या जैसे भी बोल दो A square minus two A B plus B square, ठीक है। अब बताता है कि इसको कैसे ब्रेक करें, one minus x to the power five का पावर माइनस टू दिया हुआ है। अच्छा तो इसके लिए देखो एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है जो कि मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ अभी, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा इसको ध्यान रखना, हो सकता है बहुत लोग इस फॉर्मूला को जानते भी होगा, लेकिन फिर भी मैं लिख दे रहा हूँ। X to the power n, अगर यहाँ पर ये चीज़ दिया हुआ है तो इसका एक्सपेंशन क्या होता है, वन माइनस एन एक्स, ठीक है, फिर plus n into n minus one by two factorial, यहाँ वन फैक्टोरियल होता है तो उसका तो वैल्यू वन ही हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस यहाँ प्लस हो गया तो यहाँ माइनस होगा, प्लस माइनस अल्टरनेट चलता है, ठीक है, तो ये माइनस हो गया हम लोग का, और डॉट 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 ऐसे करेंगे तो plus minus one to the power r, ठीक है, n into n minus one n minus two, ये कब तक चलेगा, ये चलेगा n minus r plus one, ठीक है, और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, आर फैक्टोरियल, ठीक है ना, जहाँ तक चलेगा, जैसे कि यहाँ पर टू था ना तो टू का स्क्वायर तो टू फैक्टोरियल, तो यहाँ आर तक अगर हम लोग जा रहे हैं तो आर फैक्टोरियल, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला हुआ x to the power r. जैसे कि यहाँ अगर टू फैक्टोरियल है तो एक्स स्क्वायर, टू है तो टू होगा, यहाँ आर है तो आर होगा, ठीक है। तो ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला हो गया। हालांकि ये बहुत दिक्कत हो रहा है तो हम लोग को उतना ध्यान नहीं रखना है अभी। अभी मैं दूसरा एक फॉर्मूला लिखा रहा हूँ, उसको आप ध्यान रखो, जो डायरेक्ट इसमें काम आएगा। मैं क्या लिखा रहा हूँ देखो यहाँ पर, one minus x to the power minus two का फॉर्मूला, ठीक है ना, इसी का जरूरत है हम लोग को यहाँ पर। तो इसको अगर याद रखना है तो देखो इसका क्या होगा, वन प्लस टू एक्स, ठीक है, plus three x square plus four x cube, dot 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 ऐसे चलते चला जाएगा, ठीक है। अब कोई बोलेगा सर वन प्लस एक्स अगर होता तो क्या होता फॉर्मूला, देखो one plus x to the power अगर माइनस टू होता तो उसका formula one plus x to the power अगर माइनस वन माइनस टू होता तो उसका फॉर्मूला क्या हो जाता है, one minus two x plus three x square minus four x cube, same वही फॉर्मूला होता है। ये प्लस के लिए है तो एक plus minus plus minus plus minus alternate होते जाता है, और यहाँ भी माइनस हो गया, यहाँ भी माइनस हो गया, तो सब का सब प्लस हो जाएगा और वैल्यू सेम रहेगा। अच्छा, कोई बोलेगा अब कि sir one plus x to the power minus one का भी फॉर्मूला होता है क्या, तो हाँ जरूर होता है, उसको भी लिखा देता हूँ मैं, वन माइनस एक्स, ठीक है, plus x square minus x cube plus इसी तरह डॉट डॉट चलते चला जाएगा, minus one to the power r हो जाएगा और x to the power r हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, तो कोई बोलेगा one minus x to the power minus one का भी होता है, तो कर लो उसका भी। अब देखो यहाँ यहाँ माइनस हो गया तो यही सेम रहेगा, बस सब जगह क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोग को इस फॉर्मूला में डर लग रहा है तो ये तीन चार अगर हम लोग ध्यान में रखेंगे तो आसानी से हम लोग का काम बन जाएगा, ठीक है। ये चार फॉर्मूला लिखा दिया और ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला लिखा दिया हूँ यहाँ पर, हालांकि ये सब आप लोग क्लास में भी किए थे, ठीक है। तो अब चलो अब इसी फॉर्मूला पे ब्रेक करते हैं। तो अभी हम लोग का सबसे लास्ट वाला फॉर्मूला यहाँ काम आने वाला है, क्यों? क्योंकि वन माइनस एक्स है और माइनस पावर में माइनस टू है, सेम यही फॉर्मूला है, बस यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर x to the power five है, तो जहां जहां एक्स है वहां पे x to the power five लिख देंगे। तो चलो लिखते हैं, लिखेंगे वन प्लस टू X to the power five, देखो यहाँ x है तो x to the power five मैं लिख रहा हूँ, फिर प्लस थ्री, यहाँ x है तो x to the power क्या लिख रहा हूँ, x की जगह पर फाइव और उसका स्क्वायर, ठीक है। अच्छा अब आगे लिखने की जरूरत है क्या, नहीं है। क्यों? क्योंकि हम लोग को x to the power ten का ही कोफिशिएंट निकालना है, जो कि यहीं से मिल जा रहा है हम लोग का x to the power ten. तो इसके आगे वाला टर्म का पावर तो ten x to the power ten से ज़्यादा ही हो जाएगा, तो हम लोग को तो चाहिए नहीं, समझे? क्योंकि इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे इससे फर्स्ट वाले टर्म से तो x to the power ten बन जाएगा, लेकिन इसको अगर इससे करेंगे तब भी ज़्यादा हो जाएगा, इससे करेंगे तब भी ज़्यादा हो जाएगा, और इसके बाद वाला टर्म से तो और ज़्यादा होगा, तो उसका तो ज़रूरत ही नहीं है, तो इसलिए हम लोग यहीं पर रुक गए, ठीक है। अब चलो, अब यहाँ हम लोग चाहिए x to the power ten, तो देखो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे किसी से तो नहीं होगा, इसको भी इससे करेंगे कहीं नहीं होगा, बस इस वाले टर्म को फर्स्ट वाले टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तभी जाकर हम लोग का x to the power ten आएगा। तो चलो करते हैं, one into three x to the power, देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, बाकी कहीं से भी x to the power ten नहीं आएगा, तो यानी कि ये कितना हो गया, three x to the power ten. तो हम लोग का आंसर क्या आ गया फाइनली, यहाँ से सॉरी यहाँ से क्या आ गया, ये ना थ्री आ गया कॉफिशिएंट, ये थ्री आंसर हो जाएगा। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा, ठीक है। ये थ्री कॉफिशिएंट हो गया, तो यही थ्री हम लोग का आंसर हो गया। तो इस क्वेश्चन में ये पूरा कहानी जो बताया गया है या ये फॉर्मूला, इस फॉर्मूला को ध्यान में रखना है, इसका बहुत ज़्यादा यूज आता है आप लोग को, आगे लिमिट में भी यूज आएगा और फिजिक्स में भी यूज आता है। तो ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला ध्यान में रखना ही है। बाकी अगर इसमें थोड़ा दिक्कत हो रहा है तो ये थोड़ा आसान है, थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे तो ये जरूर याद हो जाएगा। और इस टाइप का क्वेश्चन पहले NDA में आ चुका है, ठीक है, तो इस टाइप का क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा है, तो आप लोग ध्यान में रखो। तो इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा एक बार जल्दी में बता दे रहा हूँ, इसमें करना कुछ नहीं है। सबसे पहले ये जीपी में दिखा, जीपी का सम का फॉर्मूला ये वाला अप्लाई किए, उस तरह से ये आ गया। इसके आने के बाद ऊपर नीचे सॉल्व कर दिए, ये x to the power five था, ठीक है ना। तो हम लोग का स्टैंडर्ड फॉर्मेट ये होता है वन माइनस एक्स या वन प्लस एक्स, इसीलिए इसको उल्टा कर दिए, वन माइनस एक्स या वन, ये one minus x to the power five और वन माइनस एक्स। ऐसा करने से ऊपर से भी माइनस और नीचे वाला माइनस अपने आप बैलेंस हो गया, ठीक है। अब इसको ऊपर कर दिए माइनस टू, नीचे भी माइनस टू कर दिए, नीचे वाला ऊपर गया प्लस हो गया, ये तो ए माइनस बी को होल स्क्वायर पर ब्रेक कर दिए जो कि यहाँ से यहाँ तक हो गया, और इसको ब्रेक कर दिए यहाँ से यहाँ तक, इसको सॉल्व किए, ये आ गया थ्री, ठीक है। आई होप समझ में अच्छी तरह से आ गया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें क्या बोल रहा है सॉल्यूशन में, इसमें सॉल्यूशन क्वेश्चन समझो पहले अच्छा से। An even number of arithmetic mean, even number of arithmetic mean Are inserted between two numbers whose sum is thirteen by six. मतलब समझना ये है कि जैसे कि ए वन ए टू, ठीक है, ए थ्री, इस तरह A two N, A two N इसलिए क्योंकि even number of, even number of arithmetic mean, जैसे कि दो अर्थमेटिक मीन या चार अर्थमेटिक मीन या छह अर्थमेटिक मीन या दस अर्थमेटिक मीन, ऐसा नंबर ऑफ अर्थमेटिक मीन को इंसर्ट किया गया है दो नंबर के बीच में, किसके किसके बीच में, ए और बी के बीच में। तो ये हमेशा और हमेशा क्या होगा, इवन नंबर होगा। तो उसमें दो और ऐड करेंगे तभी इवन ही नंबर होगा, ठीक है। तो दो नंबर के बीच में ऐड कर दिए तो ये हमेशा और हमेशा क्या होगा, are in A P. Clear है। अच्छा, अब देखो क्या होगा। अब इसमें बोला है कि जिन दो नंबर के बीच में इंसर्ट किया गया है whose sum is thirteen by six, यानी कि ए प्लस बी क्या है, इक्वल टू थर्टीन बाई सिक्स है। ये इक्वेशन वन हम लोग का मिल गया। क्लियर है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखो, अब एक लाइन और दिया है यहाँ पर, बहुत ही सुंदर सा line, sum of means exceeds their number by one. Sum of means, अच्छा सम ऑफ मीन्स, तो सम ऑफ मीन्स पहले निकालते हैं, जैसे A one plus A two plus A three और इसी तरह ए टू एन, ये जितना सम किए ये कितना है, टू एन है ना, टोटल नंबर ऑफ कितना है, टू एन। तो टू एन से एक ज्यादा होगा ये, तो क्या करेंगे हम लोग, टू एन प्लस वन इधर कर देंगे। आई बात समझ में? बोला है कि जब सम ऑफ मीन करेंगे ना तो इसका वैल्यू एक ज़्यादा हो जाएगा नंबर ऑफ टर्म से। जैसे कि अगर हम लोग दो अर्थमेटिक मीन लिए तो इधर सम करेंगे ना तो तीन आएगा, थर्ड थ्री आएगा। इधर अगर टेन अर्थमेटिक मीन लिए हुए हैं, ठीक है, तो टेन को ऐड करेंगे तो इधर इलेवन हो जाएगा, बस यही मतलब है इसका। अच्छा, तो ये चीज़ हो जाएगा टू एन प्लस वन। अब देखो ये इक्वेशन नंबर हम लोग का टू ले लो या फिर कुछ नहीं लेने की जरूरत है, इसमें ज़रा कुछ नहीं है। अब देखो, अब इसमें क्या करेंगे हम, ए को ऐड कर दिए शुरू में, क्यों, क्योंकि ये फॉर्मेट हम लोग लाना चाह रहे हैं। तो A A one plus A two plus A three plus A two N, ठीक है ना, ये प्लस ए भी कर दिए, प्लस बी कर, प्लस बी कर दिए, ठीक है। अच्छा, अब ये करने के बाद हम क्या किए, ए माइन ए जो जैसे ये था ना ए और बी, इसको माइनस भी कर दिए, तो हम लोग का रिजल्टेंट तो वही रहेगा, टू एन प्लस वन ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अब देखो ये ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का जो टर्म दिख रहा है इसका कुछ ना कुछ समेशन का फॉर्मूला फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का, ठीक है, वो क्या होता है, देखो सबसे पहला चीज, ये टोटल नंबर ऑफ टर्म कितना था, टू एन, टू एन में एक और ऐड हो गया, एक और ऐड हो गया, तो यहाँ से यहाँ तक नंबर ऑफ टर्म कितना हो जाएगा, एन तो पक्का हो जाएगा टू एन प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक अगर ऐड करेंगे तो फॉर्मूला क्या होगा, N by two first term plus last term, ठीक है ना, ये चीज़ हम लोग जानते हैं। तो एन के जगह पे क्या है, टू एन प्लस टू, तो एन के जगह पर मैं लिख रहा हूँ two N plus two upon two, और फर्स्ट टर्म कितना है, ए प्लस ए और लास्ट टर्म कितना है बी, लिख दिए। यहाँ से यहाँ तक सम हम लोग कर लिए और माइनस ए प्लस बी इधर ऑलरेडी लिखा हुआ था और इधर टू एन प्लस वन कर दिया। क्लियर है, यहाँ तक आई होप समझ में आ गया होगा। अब देखो अब क्या करते हैं, अब यहाँ से ए प्लस बी को कॉमन ले लेते हैं, यहाँ भी ए प्लस बी, यहाँ भी ए प्लस बी। ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि ए प्लस बी का वैल्यू हम लोग को पता है, ठीक है। तो ए प्लस बी मैं कॉमन ले ले रहा हूँ, केवल ए प्लस बी कॉमन ले रहा हूँ, ध्यान से देखना है। अच्छा, ए प्लस बी अगर मैं कॉमन लिया तो क्या बचेगा, यहाँ से देखो ये और ये टू टू कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या एन प्लस वन, और यहाँ क्या बचेगा माइनस वन, ठीक है। यहाँ से क्या आ जाएगा फिर टू एन प्लस वन। क्लियर है, आई होप आप लोग को यहाँ तक एकदम अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अब ए प्लस बी का वैल्यू कितना है थर्टीन बाई सिक्स, ठीक है, और ये और ये कैंसिल हो गया तो यहाँ बचेगा क्या एन, और यहाँ क्या हो गया टू एन प्लस वन। अब देखो ये थर्टीन एन और ये सिक्स जाकर इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो सिक्स टू जा ट्वेल्व एन प्लस सिक्स, ये आएगा इधर तो एन इक्वल टू कितना आ जाएगा सिक्स, एन का वैल्यू यहाँ से आ गया सिक्स, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है, what is the number of mean. तो नंबर ऑफ मीन निकालने का मतलब क्या है कि हम लोग का नंबर ऑफ मीन कितना था, टू एन था ना, total total number of arithmetic mean कितना था टू एन, तो इसीलिए, लेकिन यहाँ पर एन का वैल्यू आया है six, so total number of arithmetic mean equal to two n equal to two into six equal to twelve, तो ये ट्वेल्व हम लोग का आंसर हो जाएगा। क्लियर है, आई होप समझ में आया होगा अच्छी तरह। इस क्वेश्चन में दम कुछ नहीं है, बस ये लैंग्वेज अच्छी तरह से समझ में आना चाहिए। अगर लैंग्वेज समझ में आ गया तो फिर कुछ नहीं है। अभी आई होप आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आया होगा। यहाँ पर टू एन प्लस टू लिखने का मतलब ये है कि ये नंबर ऑफ टर्म हो जाएगा। टोटल यहाँ से यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू कितना था, टू एन था, इसमें एक और ऐड कर दिए, एक और ऐड कर दिए, तो इसलिए टू एन प्लस टू हो गया, ठीक है ना। और यही टू एन जो था यही अर्थमेटिक मीन है, नंबर ऑफ अर्थमेटिक मीन है। क्लियर है, चलो वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक और डिफ्रेंसिएशन का क्वेश्चन था, मुझे लग रहा है कि ये भी क्वेश्चन करा देना चाहिए क्योंकि कभी भी ऐसा इनवर्स का क्वेश्चन आ सकता है। देखो y इक्वल टू क्या दिया हुआ है, sine inverse six x into root में one minus nine x square, ठीक है, और ये कुछ वैल्यू दिया हुआ है। इस वैल्यू का देने का मतलब ये है कि ये वैल्यू पुट करने के बाद ये हमेशा पॉजिटिव आएगा और कुछ नहीं, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व अगर करना है देखो क्या करेंगे। एक चीज़ हम लोग को पता है कि साइन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, वन बाई रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर। लेकिन यहाँ पर एक्स हो तब ना, यहाँ पर तो एक्स के जगह पे अजीब टाइप का वैल्यू दिया हुआ है। तो जब भी यहाँ अजीब टाइप का कुछ दिया रहता है तो इतना तो समझ लो कि ये आसानी से बनने वाला नहीं है, डायरेक्ट बनने वाला नहीं है, ठीक है। तो इसको हम लोग कुछ ना कुछ सोचते हैं कि क्या किया जाए। तो ध्यान से अगर देखा जाए, ध्यान से, ठीक है, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है ना, टू इंटू थ्री एक्स।
और अंडर रूट में वन माइनस थ्री एक्स का होल स्क्वायर। अब कोई बोलेगा सर आपने ऐसा क्यों लिखा, तो ऐसा इसलिए क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये थ्री एक्स बन सकता है और यहाँ भी थ्री एक्स एक टर्म आ जाएगा, और यहाँ तक ऐसे आने के आने के बाद ऐसा आने के बाद हम लोग अगर थ्री एक्स को सपोज मैं साइन थीटा लेट कर लिया तो y इक्वल टू देखना क्या हो जाएगा, sine inverse two into sine theta हो जाएगा, ऑब्वियसली हो जाएगा, और यहाँ वन माइनस ये क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि y इक्वल टू क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स ये टू इंटू साइन थीटा, और यहाँ से देखो one minus sine square theta क्या हो जाएगा, cos square theta, cos square theta, इसीलिए यहाँ कॉस स्क्वायर थीटा क्या होगा, पॉजिटिव होगा, इसलिए ये वैल्यू दिया हुआ था। तो कॉस स्क्वायर थीटा से बाहर क्या निकलेगा, कॉस थीटा निकलेगा, ठीक है ना। तो y इक्वल टू, अब देखो अब सबको समझ में आ गया होगा कि ये two sine theta into cos theta का मतलब क्या होता है, साइन टू थीटा, ठीक है। तो फिर ये भी पता चल गया होगा कि y इक्वल टू यानी कि ये साइन इनवर्स और ये साइन खत्म होकर टू थीटा बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, जब टू थीटा बन गया तो यहाँ से हम लोग को एक चीज़ और ध्यान में आ गया होगा कि थीटा तो पूरे क्वेश्चन में कहीं नहीं था, तो फिर थीटा कहाँ से आएगा, यानी कि यहाँ से थीटा इक्वल टू निकल जाएगा हम लोग का क्या, साइन इनवर्स थ्री एक्स, ठीक है। तो यानी कि y इक्वल टू फिर क्या हो जाएगा, two into sine inverse three x. अब यहाँ से d y by d x आसानी से निकाल सकते हैं, तो क्या आएगा, टू इंटू ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, तो two into one by root में वन माइनस थ्री एक्स का होल स्क्वायर और थ्री एक्स का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या आएगा, चेन रूल से थ्री आ जाएगा। तो यानी कि ऊपर थ्री टू जा सिक्स हो गया और नीचे क्या हो जाएगा वन माइनस ये क्या हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर। तो यही हम लोग का आंसर हो जाएगा, मतलब option C is right answer, ठीक है। तो आई होप आप लोग को ये भी समझ में आया होगा। इस क्वेश्चन में कुछ भी मुश्किल नहीं था, बस एक स्टेप ये समझने में आना चाहिए कि सिक्स एक्स को हम लोग टू इंटू थ्री एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। और थ्री एक्स को बस क्या करना है, साइन थीटा लेट कर लेना है, बस बात खत्म, ठीक है। तो ये आई होप समझ में आया होगा अच्छी तरह से आप लोग को। इसके बाद एक क्वेश्चन और है, उसको भी कर लेते हैं जल्दी में। देखो इसमें क्या है, find number of terms in the expansion of this one, ठीक है। तो इसमें नंबर ऑफ टर्म का क्वेश्चन आ गया, तो यानी कि कौन सा चैप्टर है, ये बाइनोमियल थ्योरम है, ठीक है। तो बाइनोमियल थ्योरम में जब नंबर ऑफ टर्म्स निकालना रहता था तो उसके लिए क्या करते थे, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसमें क्या दिया हुआ देखो, two x minus three y का whole square plus two x plus three y का होल स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक है ना। अच्छा अब देखना, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, two x minus three y into two x plus three y, और इसको एक ब्रैकेट में डालकर इसका स्क्वायर का होल स्क्वायर कर सकते हैं। अब इसको a minus b into a plus b मतलब टू एक्स का whole square minus three y का होल स्क्वायर, ठीक है, ऐसे कर सकते हैं।
और ये टू टू जा कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब इसको ब्रेक करेंगे तो कितना हो जाएगा, four x square minus nine y square, और यहाँ पे क्या हो जाएगा ये फोर, ठीक है। अब देखो, अब जब x प्लस या y प्लस या minus y to the power n होता था तो बाइनोमियल थ्योरम में, तो इसका नंबर ऑफ टर्म कितना होता था, n प्लस वन। तो यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ टर्म कितना हो जाएगा, फोर प्लस वन मतलब फाइव, ठीक है। तो ये फाइव हम लोग का राइट आंसर होगा इसका, ठीक है। तो आई होप आप लोग को ये भी क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आया होगा, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रहने देते हैं, बाकी हम लोग नेक्स्ट और नेक्स्ट लेक्चर में मैं कुछ अच्छा अच्छा क्वेश्चन लेकर आऊँगा जिसको हम लोग करेंगे। इस तरह से ये सब क्वेश्चन आप लोग ध्यान में रखिए, ये सबसे एग्जाम में आने का चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करना है, अपने फ्रेंड में शेयर करिए, और जो लोग नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, और अच्छा लग रहा है तो एक कमेंट ज़रूर वहाँ छोड़िए जिससे कि हमको पता चले कि हाँ हम लोग सही कर रहे हैं, तो फिर आगे और मैं वीडियो अच्छे अच्छे बनाते रहूँगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you.